स्वी साट गुर्षवाम्य अर्दास्त राम की निभुर वसुष्त महराज की कर्वसंतन महात्मान की दो रामकिर्शन बगवान की अम्लाव नज्याती तनात अधार्मती लक्ष्मिनारादी गव्माता देजे भार्त माता देजे अधी मेल मिटाए भजन करे भगवान को चित के अचल बनाए तम अध्यान अटाए टेमु आतम ज्यान सा पस्तु पंजो पान जाती पाए जिय में पान पच्छान लाए तु मेट मदायू मान सब जो साक्षी आए जो सुई साप सुजान तेंग पान पछाण परदात्म परेप करे आहे आतम दीव भिर्ष्टा तिन दी अनसदो तुल्या में जित सूरहे पूरण पुर्ष अभीव कुजन जाने भीव कह तेंग तेंदीव जो मिठ्या जर्द खरूप आहे दियन आत्मा सक्चित्यान दात्मा परमातम सरूप जे में जनम नमरन को आये खंड रूप तेम असंग अनुपजर अमर्सो आये तू मिठ्या जड़्द खुरूप आय दियनात्मा सच्चत्यानन आत्मा परमात्म सरूप जैमे जनमन मरन को आय खंड रूप तेम असंग अनूप जर अमर्सो आयंकू अरियों सांति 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 अरियों सांति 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 स कर दो बुल्गुर्देव भगवान की जै श्री लक्ष्मी नारायन भगवान की जै श्री शंकर भगवान की जै सद्गुरु टेव राम महराज की जै सद्गुरु सरवानन्द महराज की जै सद्गुरु शान्ति प्रकाश महराज की जै सद्गुरु हरिदास राम महराज की जै श्री गुर्देव भगवान की जै श्री प्रेम प्रकाश मंडल की जै अम्रा पुर दरबार की जै गंगा गीता गव माता की जै निशोक मानम गत राग देशम ग्याने कसुर्यम जगदेत परवन्द्यम अध्या अत्मलीनं विनविर्त कामं श्री प्रामन शर्णं प्रपत्य श्री प्रामन शर्णं प्रपत्य सर्वानन्द प्रदातारं सर्वानन्द निकासेकं सर्वानन्द अवित्तारंच श्री सर्वानन्दं नमाम्यहं श्री सर्वानन्दं नमाम्यहं गुरू ब्रह्मा गुरू विष्णू गुरू जेव महेश्वरा गुरू साक्षात्वरं ब्रह्मा तस्मैश्री गुरुवे नमाह तस्मैश्री गुरुवे नमाह तस्मैश्री गुरुवे नमाह भज्मन नारायन भज्मन नारायन भज्मन नारायन लक्ष्मी नारायन नारायन मुझे में आरायन, मुझे में आरायन सब में नारायन सब में नारायन बजमन नारायन लक्ष्मी नारायन बजमन नारायन भगवान की जैए भगवान पर हमेशा विश्वा सिधर पियारा विश्वा सिधर पियारा भगवान पर हमेशा विश्वा सिधर पियारा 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 निश्चे भला करेगा पिर भू सदा तुमारा पिर भू सदा तुमारा निश्चे भला करेगा पिर भू सदा तुमारा पिर भू सदा तुमारा तिल गिल हो ये दुख में भगवान ना बुलाओ दिल गिल हो ये दुख में भगवान ना बुलाओ दिल गिल हो ये दुख में भगवान ना बुलाओ तो भगवान ना बुलाओ भगवान ना बुलाओ दीरज धरे हिर्दय में नेराम का सहारा विश्वास धर प्यारा दीरज धरे हिर्दय में नेराम का सहारा विश्वास धर प्यारा भगवान पर हमेशा विश्वास धर प्यारा विश्वास धर प्यारा भगवान पर हमेशा विश्वास धर प्यारा विश्वास धर प्यारा समरत सर्व व्यापक किरपान दान जोई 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 किरपान दान जोई समरत सर्व व्यापक पान दान जोई, तिर पान दान जोई, जह ते रक्षा करे सो, हर काल के मनजारा, हर काल के मनजारा, विश्वास ने जोई, जह ते रक्षा करे को, हर काल के मनजारा, हर काल के मनजारा, विश्वास ने जिसी को, बेडा दिबेन तिसे का, विश्वास है जिसी को, बेडा दिबेन तिसे का, विश्वास है जिसी को, बेडा दिबेन तिसे का, विश्वास से जहर भी, विश्वास से जहर भी, अमरत भया उदारा, अमरत भया उदारा, बगवान पर हमेशा, विश्वास धर पियारा, विश्वास धर पियारा, भगवान पर हमेशा, विश्वास धर पियारा, विश्वास धर पियारा, विश्वास धर निस्च भला करेगा, पर भू सधा तुमारा, निस्च भला करेगा, पर भू सधा तुमारा, परमाजन्य परमशर्देह प्रातो इस्मनी सद्गुरू टेव। रामजी महराच एवन उन्हों के ही चरण शरण में बैठी साथ संगत सभई प्रेम से बोलो सतनाम साखी फिर भी प्रेम से बोलो सतनाम साखी गुरू माराच जी अपनी अमरत्वानी में बता रहे हैं भगवान पर हमेशा विश्वास धर पियारा कि विश्वास की पराकाष्टा में गुरू माराजी हमें बता रहे हैं कि जिसने भी विश्वास किया है उसका सब काम रास हुआ है विश्वास चाये परमारत में हो चाये संसारिक कारे में हो वहाँ भी हमें विश्वास की जवरत पढ़ती है फिर भी सबी बोलो सतनाम साखी चाहे कैसी भी परिस्तिती आजाए जीवन में कितना ही बड़ा संकट आजाए पर जिसने विश्वास किया है उसे कुछ भी नहीं हुआ जिसे रामायर का एक प्रसंग आता है कि जब अंगद रावन की सबा में गया तो उसने देखा कि रावन को बहुत अभीमान है एहंकार है अपने उपर क्योंकि रावन के पास सब कुछ था परन्तु उसमें सुमती ही नहीं थी बस फिर भी सभी बोलो प्रेम से सतनाम साखी सतनाम साखी तो सब कुछ होने के बावजूद भी उसने अभीमान किया एहंकार किया और उसका परिणाम पतन ही हुआ तो जब अंगद ने देखा कि रावन बहुत एहंकारी है उसने अंगद का सम्मान नहीं किया तो अंगद ने समझ लिया कि अब इसे एक चुनोती और दी जाए ताकि क्या पता इसे सद बुदी आ जाए ये परमात्मा की शरण में आ जाए तो अंगद ने अपना पैर रावन की सबा में जमा दिया सभी प्रेम से बिलो सतनाम सकी क्योंकि अंगद को पूरा विश्वास था कि जो भी वो कारे करेगा वो परमात्मा ही करेंगे उसे पूरा भरोसा था कि यह कारे खुद नहीं परमात्मा स्वयम कर रहे हैं तो उसने विश्वास किया और अपना पैर उस सबा में जमा दिया और पैर जमाने के बाद वह रावण को चुनोती देने लगा क्योंकि रावण में बहुत शक्ती थी उसके सभी जो भी सेना पती थे उन सभी में बहुत ताकत थी पर यहां विश्वास की परिक्षा हो रही है कि कितना कैसा विश्वास हमें प्रभू परमात्मा की प्रती करना चाहिए हम क्या करते हैं जब हमारे पर कोई दुख आता है कोई विपती आती है तो हम आश्च्रे तो लेते हैं प्रभू परमात्मा का सहारा लेते हैं पर हमारे अंदर वह विश्वास नहीं होता, जैसा कि एक भक्त में होना चाहिए, फिर भी सबी प्रेम से बोलो सतनाम साखी, सतनाम साखी, गुरु माराज जी भी अपनी अमरत्वानी में बता रहे हैं, रेमन राखो राम में, पूरन तुम विश्वास, कहे टेऊं विश्वा से होवे सब दुखनास, कि उस प्रभु परमात्मा में विश्वास करो, तक ही जीवन में कैसी भी परिस्टिती आए, वह कब टर जाएगी हमें पता भी नहीं चलेगा, तो अंगज ने भी वहाँ पर पैर जमा कर चुनोती दी सभी को, और जो भी योदा आया, जो भी उसका पैर उठाने के लिए सेनापती आया, वह उसका पैर उठाना तो क्या पर हिला भी नहीं सका, इतना अटूट विश्वास था उसे प्रभु परमात्मा में, तो यहाँ पर भी प्रेम की मैमा गुरु माराजी बता रहे हैं, विश्वास है जिसी को, बेडा डुबेन तिसका, विश्वास इसे जहर भी, अम्रत बया उधारा, कि जिसने भी विश्वास किया है, उसका कभी भी उसको कोई नफ़ा नहीं हुआ, कोई नुकसान नहीं हुआ, तो हमें भी प्रभु परमात्मार पर विश्वास करना है, प्रभु परमात्मा की शरन लेनी है, क्योंकि जब विश्वास होगा, तभी हम प्रभु परमात्मा के मारग में अग्रसर हो सकते हैं, विश्वास पहली सीड़ी है प्रभु परमात्मा के मारग में चलने के लिए जैसे कि मीरा ने भी विश्वास किया उसने सभी का पहले आश्चे लिया मीरा को पता था क्योंकि जब उसे जहर का प्याला दिया गया तो उसे बताया गया उसकी दासी दोरा कि इसमे जहर है पर उसने प्रभु परमात्मा का परशास समझ कर उसे ग्रहन कर लिया और वह जहर से अम्रत बन गया तो ऐसा अटूट विश्वास प्रभु परमात्मा में भगतों ने किया हम भी प्रभु परमात्मा में विश्वास रखें सवी प्रेम से बोलो सतनाम साखी कहे टेम विश्वास से होवे सब दुखनास कि जब विश्वास होगा तब ही प्रभु परमात्मा हमारा क्योंकि जब भी हमारे जीवन में कोई दुख आता है कोई विपती आती है तो हमारा मन डग मगा जाता है भकतों का मन और हमारे मन में यही अंतर है कि उन्हों को कैसी भी परिष्टिती आई उन्हों का मन कभी डगमगाया नहीं क्योंकि उन्हें पता था कि जिसने दुख बेजा है वह दुख हरेगा भी इस विश्वास के द्वारा ही उन्होंने अपने जीवन में संसार के लिए यह प्रमाण प्रस्तुत किया कि जो भी उस पार ब्रम में विश्वास करेगा उसको किसी प्रकार की विपती नहीं आ सकती और यदि आ भी गई तो वह कब दूर हो जाएगी उससे पता भी नहीं चलेगा फिरी प्रेम से बोलो सतनाम साखी प्रहिनाद कर यकीना प्रकट किया हरी को कहे टेउं कष्ट तांके नरसिंगन निवारा इतियास में हम देखेंगे तो खूब बहुत सारे भक्तों के चलित्र है बहुत उन्हों की व्याख्या की गई है कि उन्होंने प्रभु परमात्मा ने कैसे कैसे उन भक्तों की परिक्षा ली उनके विश्वास की कैसी कैसी परभु परमात्मा ने परिक्षा ली है तो हम भी जीवन में विश्वास करें निश्चे भला करेगा पिरबू सदा तुम्हारा कि अगर मन में दरण निश्चे है विश्वास पक्का है तो कुछ भी नहीं हो सकता जो भी होगा अच्छा ही होगा तो गुरु माराज जी भी गुरु माराजी के जीवन में भी हम देखेंगे तो उन्होंने भी विश्वास किया प्रभू परमात्मा पर जब उनकी जोपडिया जला दी गई तो भी वह डगमगाए नहीं कहा गया जह जह ओट वर्ती मालिक जी तेहें जी लहे ठोसार जह जह ओट वर्ती मालिक जी जी लहे ठोसार बायू बिंगी उनके सब जाहिल जगजादेई आया